नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd में एक latest news निकल के आ रही है और ये न्यूज़ जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं तो बने रहिए Jk EduTech के साथ। सारी चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे और जानेंगे कि इस मार्केट के रिवर्सल में यानी मार्केट की गिरावट भरे दौर में हमें क्या करना चाहिए और हमारी रणनीति जो है Yes Bank Ltd में कैसी होनी चाहिए। सबसे पहले देखिए, मार्केट अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर था और मार्केट में अब करेक्शन का दौर चालू हो चुका है। जिस प्रकार दो दिनों से मार्केट ने अपनी करवट बदली है, इससे जो है वो लोग ज़्यादा परेशान हैं जो लोग Yes Bank Ltd में या किसी भी स्टॉक में शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग करते हैं। तो शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग करने वालों के लिए यहाँ पर मुसीबत बड़ी खबर है। और ये सोचकर कि मार्केट गिर रहा है, कहीं हमारा शेयर जीरो न हो जाए, क्योंकि मार्केट स्टॉक मार्केट में बहुत सारी न्यूज अपडेट हो रही है। अडानी का मामला अभी आप लोगों के सामने आया है कि अडानी के शेयर लगातार अपर सर्किट में जा रहे थे, लेकिन अडानी ग्रुप के जितने भी शेयर थे सुचेता दलाल के एक न्यूज़ से जो है मार्केट में तबाही मची हुई है। तो Yes Bank Ltd में जो तबाही भरी न्यूज़ जो कल आई थी उससे लेकर जो है काफ़ी लोग डरे हुए थे। आपको पता होगा कि कल की डेट में मैंने वीडियो बनाया था और कल की डेट में Bay Tree India investment private limited ने अपनी होल्डिंग जो है Yes Bank Ltd से टू परसेंट की जो होल्डिंग थी वो सेल की है। ये कल की न्यूज़ है दोस्तों, सोलह जून की। तो कल के डेट में Bay Tree India private limited ने अपनी होल्डिंग सेल की थी Yes Bank Ltd में। तो इससे क्या है कि लोग ये सोचने पर मजबूर हो जा रहे हैं कि पहले Bay Tree इंडिया ने भी इससे पहले तीन परसेंट का अपना स्टेक बेचा था, क्योंकि इसका स्टेक Yes Bank Ltd में five point four zero percent था और सात मई ग्यारह जून को स्टेक बेचने से क्या ये क्यों बेच रहे हैं, तो ऐसा कन्फ्यूजन हो रहा है। अब इसको लेकर मार्केट में अफवाहें फैलाई जा रही है कि Yes Bank Ltd का शेयर कहीं डीलिस्ट न हो जाए, कहीं आपका पैसा बिल्कुल जीरो न हो जाए। इसके इसको इस बात को लेकर जो है Yes Bank Ltd के जो निवेशक हैं वो डरे हुए हैं और अपने आप को ये कोस रहे हैं कि यार मैंने बहुत बड़ी गलती की, मुझे Yes Bank Ltd में पैसे को नहीं निवेश करना चाहिए। लेकिन मैं बताऊं दोस्तों, आपने जो भी इन्वेस्टमेंट किया है एक प्लान के अंतर्गत किया है। विदाउट प्लानिंग के आप किसी भी स्टॉक में एंट्री नहीं करते हैं। जब आपने Yes Bank Ltd को बाई किया होगा तो उस समय आपके दिमाग में एक प्लान होगा। उस प्लान को याद कीजिए कि आपने जब स्टॉक मार्केट में Yes Bank Ltd को ख़रीदा था तो आपके दिमाग में क्या चल रहा था। इसी बीच इस गिरावट भरे दौर में एक अच्छी खबर आ रही है Yes Bank Ltd और Axis Bank Ltd के लिए। और ये जो खबर है Yes Bank Ltd और Axis Bank Ltd के लिए काफ़ी बड़ी न्यूज़ साबित हो सकती है दोस्तों। इस गिरावट भरे दौर में ये न्यूज़ जो है दोनों बैंकों के लिए एक सहारा बन बन सकती है। और ये न्यूज़ क्या है दोस्तों कि Relaince Capital, आपको पता होगा अनिल अंबानी, अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप यानी एडीएजी ग्रुप का जो है Yes Bank Ltd के ऊपर काफ़ी कर्जा है। यानी Yes Bank Ltd ने उन इन कंपनियों को काफ़ी सारा पैसा दिया है। तो अनिल अंबानी को जो है काफ़ी पैसा दिया गया है, चूँकि वो जो है अब अपने आप को बैंक दिवालिया घोषित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस बीच इनकी जो एक सब्सिडरी वाली कंपनी है Relaince Capital, इसके एसेट को जो है यहाँ पर बेचा जाएगा, क्योंकि दोनों बैंक Yes Bank Limited और Axis Bank लिमिटेड दोनों का जो है 1575 करोड़ का जो है RBI की गाइडलाइन अनुसार, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो अभी लेटेस्ट गाइडलाइन अपडेट हुई है उसमें बताया गया है कि 1575 करोड़ का जो है अभी तक जो है अमाउंट एक्सपोज हुआ है। तो ये जो है Relaince Capital की एसेट को जो है सेल करके जो है लिया जाएगा। इससे पहले आपको बता दें कि Yes Bank Limited ने इससे पहले अनिल अंबानी ग्रुप का जो हेडक्वार्टर है सांता क्रूज Mumbai में, उसको भी एक्वायर किया था। और ये न्यूज़ पिछले महीने की है कि पिछले आई थी ये न्यूज़ कि पिछले महीने में Yes Bank Limited ने अनिल अंबानी का जो हेडक्वार्टर सेंटा क्रूज Mumbai में है उसको जो है एक्वायर कर लिया था। और इसके अलावा अनिल अंबानी की जो कंपनी है दोस्तों रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर, उसको भी सेल करके 1200 करोड़ रुपए की रिकवरी हुई थी। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें आप भूल जाते हैं, लेकिन मैं सारी चीज़ों को एक ग्रुप बना कर रखता हूँ और जो भी न्यूज़ आती है मैं उस न्यूज़ पर पहले देखता हूँ कि क्या सच सच्चाई है। ये जो एक्सपोज हुआ है दोस्तों, बैंक एक्सपोज हुआ है डेप्थ का कर्ज वाला, इसमें मात्र नौ, केवल इसमें नौ सौ सतासी करोड़ रुपए जो है Yes Bank Limited का है। हालांकि आज मार्केट के इस दौर में Yes Bank Limited में तकरीबन 1.79% की गिरावट देखने को मिली और Yes Bank Limited में आज गिरावट देखने को मिली। इस गिरावट से कई लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि अभी शुरुआत है, अभी मौका है, क्योंकि मार्केट 16,000 के लेवल को टच करने वाला है और वहाँ से एक बड़ी गिरावट आएगी। सेंसेक्स भी ऊपर है, निफ्टी भी ऊपर है, बैंक निफ्टी भी ऊपर है, तो ऐसा ना हो कि हम Yes Bank Limited को खरीदे हैं और Yes Bank Limited नौ रुपये पे आ जाए। तो ऐसा कुछ नहीं होगा दोस्तों। Yes Bank Limited को बर्बाद होना होता, Yes Bank Limited का शेयर जीरो होना होता तो उसी दिन हो गया होता 5 मार्च 2020 के दिन, जिस दिन Yes Bank Limited का शेयर दोस्तों छः रुपये के नीचे आ गया था, पाँच रुपये पैंसठ पैसे पे जिस दिन आया था। यदि बैंक को बर्बाद होना होता तो बैंक उसी दिन बर्बाद हो गया होता। फिर जो आपका शेयर उस समय, सोचिए उन लोगों के ऊपर क्या बीती होगी जिन लोग, जिन लोगों ने पिछले साल मार्च महीने में, मार्च 2020 में खरीदारी की थी और अगले दिन RBI ने ये गाइडलाइन जारी कर दिया कि जिनका भी शेयर Yes Bank Limited में सौ शेयर से अधिक है उनका 75% शेयर जो है तीन सालों के लिए लॉक कर दिया जाएगा। तो वो लोग वेट कर रहे हैं और अपने पैसे को एवरेज करने की कोशिश कर रहे हैं और आप जो है छोटी मोटी न्यूज़ पर जो है ध्यान देकर कि इसने स्टेक बेचा, उसने स्टेक बेचा और इस कारण जो है आप Yes Bank Limited को बेचने की तैयारी बना रहे हैं, तो इसमें नुकसान केवल आपका होगा, फ़ायदा बड़े प्लेयर का होगा, क्योंकि जब आप माल बेचेंगे तभी तो सामने वाला खरीदेगा।
यदि इस बात में ज़रा भी सच्चाई है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। दूसरी सबसे latest update MD and CEO Yes Bank Limited के जो एमडी एंड सीईओ हैं मिस्टर प्रशांत कुमार, उन्होंने जो इस समय के जो एम्प्लॉई हैं उनको प्रोत्साहन के लिए जो है उनको एम्पावर करने के लिए एक ट्वीट किया है कि जो हमारे बैंक के जो कर्मचारी हैं इस कोविड नाइन्टीन के महामारी वाले काल में जो है उन्होंने रिस्क लेकर जो है मैनेजमेंट को जो है आगे बढ़ाया और फ्रंट लाइन पे जो है कस्टमर डील किया। उनके हार्ड वर्कर हार्ड वर्क को देखते हुए उन्होंने उनके साथ कॉर्पोरेट करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने कर्मचारियों के साथ जो है बैंक जो है आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। लगातार बैंक जो है अपने आप को इम्प्रूव करने पे लगा हुआ है। लेकिन यदि आप लोगों ने छोटी मोटी न्यूज़ पर ध्यान देकर अपने शेयर को बेचा तो घाटा आपका होगा। इससे पहले आपको बताएं दोस्तों कि 15 जून की न्यूज़ है कि Yes Bank moves to new headquarter in Mumbai. Yes Bank Limited ने अपना जो हेडक्वार्टर था उसको जो शिफ्ट किया है मुंबई में, ये वही हेडक्वार्टर है अनिल अंबानी का जिसमें रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का हेडक्वार्टर था। तो अनिल अंबानी के हेडक्वार्टर को एक्वायर करके Yes Bank Limited जो है सांता क्रूज मुंबई में अपना हेडक्वार्टर जो है स्थापित करेगा। तो इससे क्या होगा कि Yes Bank Limited का जो रूम रेंट है, जो हेडक्वार्टर का जो खर्चा है वो कम होगा। और Yes Bank Limited के जो सी यू एन एम डी है मिस्टर प्रशांत कुमार, इन्होंने तीसरे क्वार्टर रिजल्ट में साफ साफ यहाँ पर बोल दिया था कि हम जो है कॉस्ट कटिंग पर फोकस कर रहे हैं और नई अपॉर्चुनिटी को ढूंढ रहे हैं। यही कारण है कि Yes Bank Limited में लगातार एक के बाद डील हो रही है और बैंक छोटी सी छोटी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहता है। बैंक अपनी तरफ से पूरी तरह से कार्य कर रहा है। यदि आपको इस बात में सच्चाई लगती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। यदि नहीं लगती है तो नो लिखिएगा और बताइएगा कि क्या दिक्कत है इस समय। चार्ट पैटर्न को रीड करें, कैंडल स्टिक चार्ट को देखें तो आप पाएंगे कि जो तकरीबन आठ दिन पहले जो आठ दिन पहले जो बुलिश कैंडल बना था, जिसमें एक ही दिन में Yes Bank Limited ने 10 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी, वह कैंडल अभी तक पूरी तरह ब्रेक नहीं हो पाया है। और ये जो ब्लू लाइन, जो ब्लैक लाइन आपको दिख रही है, ये ट्वेंटी डे की मूविंग एवरेज है, यानी 20 दिनों के मूविंग एवरेज के नीचे थोड़ा सा आया है, लेकिन पूरी तरह से ब्रेक नहीं कर पाया है। हो सकता है कि तेरह रुपये पचास पैसे का लेवल आपको देखने को मिले, लेकिन इसके बाद फिर बाउंस बैक होगा और इस बार जब बाउंस बैक होगा तो सोलह रुपये का जो अर्लियर टारगेट है आपका वो बहुत ही आसानी से अचीव होता हुआ दिखेगा। लेकिन यदि आप लोगों ने डर के कारण या किसी ब्रोकिंग एजेंसी के कहने पर यदि आप लोगों ने शेयर बेचा तो फ़ायदा आपका नहीं, फ़ायदा बड़े प्लेयर का होगा, केवल आपका नुकसान होगा। आप उस चीज़ को याद कीजिए कि Yes Bank Limited को हमने किस लिए ख़रीदा है। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से फीडबैक मांगा था, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने जवाब दिया था कि सर हम पाँच साल, दो साल, तीन साल के इधर Yes Bank Limited को बेचने वाले हैं नहीं। तो जो आपका टारगेट तीन साल, दो साल का है तो फिर आप शॉर्ट टर्म के बारे में एक हफ्ते, दो हफ्ते, एक महीने के बारे में क्यों सोचते हैं?
बात करें आज के कारोबार की तो तेरह रुपये नब्बे पैसे से ओपन हुआ, चौदह रुपये दस पैसे का इसने आज डे का हाई बनाया, तेरह रुपये सत्तर पैसे लो रहा और तेरह रुपये पचहत्तर पैसे पे YES Bank Limited ने आज अपनी क्लोजिंग दी। तकरीबन one point seven nine percent की गिरावट के साथ जो है आज YES Bank Limited का शेयर बंद होता हुआ दिखा। बात करें National Stock Exchange पर तो आज की डेट में दस करोड़ तैंतालीस लाख छत्तीस हज़ार एक सौ तैंतालीस की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से पाँच करोड़ पाँच लाख सत्रह हज़ार चार सौ अट्ठारह की क्वांटिटी में YES Bank Limited में शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है। तकरीबन 48.42 परसेंट के करीब में यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है। तो आप जो डिलीवरी की जो परसेंटेज मात्रा देख रहे हैं, ये साफ साफ इंडिकेट कर रहा है कि YES Bank Limited में जब जब डीप मिल रहा है लोग जो है इसमें भर भर के खरीदारी कर रहे हैं और रिटेल निवेशक डर के मारे मार्केट की गिरने के डर से जो है बेच रहा है। जब मार्केट बारह हज़ार पे था तो लोग ये सोचते थे कि अब गिरेगा और मार्केट सोलह हज़ार हो गया, लेकिन जब सोलह हज़ार आ गया है तो लोग डर रहे हैं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें।